Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. मैं आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल MathVath पर। जैसा कि हम लोग dynamics पढ़ रहे थे, सॉरी हाँ dynamics का सेकंड चैप्टर पढ़ रहे थे जिसका नाम है काइनेमेटिक्स। और काइनेमेटिक्स में भी हम लोग को Rectilinear Motion पढ़ना है, यानी स्ट्रेट लाइन मोशन पढ़ना है। हम लोगों ने इसके एक प्रूफ तक बात की थी जहाँ पर टी को हमने कांस्टेंट प्रूफ किया था। मतलब कहने का क्या है, t is equal to two pi upon under root mu हम लोगों ने प्रूव किया था। फिर अंडर रूट म्यू को हम लेफ्ट में लाए थे और दोन, दोनों साइड स्क्वायर कर दिया था हम लोगों ने। तो mu t square is equal to two pi आया था और two pi sorry two pi का स्क्वायर था ना, दोनों साइड स्क्वायर किया। तो ये तो पूरा का पूरा कांस्टेंट था। तो हम लोगों ने ये प्रूव किया था कि म्यू टी स्क्वायर हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट आता है। और यहाँ पर एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, जो म्यू होता है वो इंटेंसिटी होती है, इंटेंसिटी ऑफ फोर्स होती है। फोर्स की कितनी इंटेंसिटी है, कितना पावर है, उस हिसाब से इसे बताया जाता है। ठीक है, ठीक है। आज छोटी छोटी हेडिंग्स हैं एक दो, उन्हें बात कर लेते हैं। एक जो बात करनी है हमें आज एम्पलीट्यूड की, चलिए बात करते हैं। देखिए जो लास्ट वीडियो में उन्होंने समझा था उस पर थोड़ा सा और बात करते हैं। ये आपका जो ओ पॉइंट होता था, इसी के तरफ आपका फोर्स लगता था। ये इसे एक और नाम दे सकते हो आप, सेंटर ऑफ फोर्स। ठीक है, ये सेंटर है, मतलब आप अगर खींच करके बॉब को छोड़ते हो तो वो यहाँ पे लेट से यहाँ पे रख के ए पर रख के छोड़ते हो तो वो इधर को मूव करता है, फिर ऐसे करते करते ये मूवमेंट चलता चला जाता है। मान लो खींच के आपने छोड़ा, फिर इधर गया, फिर इधर आया, ऐसे करते करते, ठीक है। यहाँ पे मैंने ज़ीरो से लेकर ए तक की डिस्टेंस को कैपिटल ए तक की डिस्टेंस जो फिक्स है डिस्टेंस, क्योंकि भाई आप जितना दूरी तक खींच करके उसे छोड़ोगे वो फिक्स तो रहेगा ही। फिर उसके बाद मैंने एक पॉइंट पी ले रखा था, ये पी पॉइंट को मैंने इसकी वेरिएबल डिस्टेंस ले ली थी। हो सकता है ये पी पॉइंट कहीं भी आ जाए, यहाँ पे आ जाए, कभी यहाँ आ जाए, कभी यहाँ आ जाए, कभी यहाँ आ जाए, कभी यहाँ आ जाए, या इधर आ जाए, तो एक्स पे नेगेटिव की तरह लेने लगेंगे। ठीक है, तो ये जो एक्स लिया जाता है ये वेरिएबल डिस्टेंस है, और ये वेरिएबल डिस्टेंस कभी कभी कम कभी कभी ज़्यादा हो सकती है। ठीक है, अच्छा, तो इसमें जब आपने किसी भी एक चाहे बॉल को लटका करके उसके मैक्सिमम, मैक्सिमम क्या कहते हैं डिस्टेंस तक जितना भी खींच सकते हो आप, मैक्सिमम डिस्टेंस, मतलब जैसे ओ से ए तक को आपने जो बॉब को खींचा, सो जो ओ ए डिस्टेंस आती है ये आपकी मैक्सिमम डिस्टेंस होती है, एकदम मैक्सिमम जहाँ तक आप खींच सकते हो। ठीक है, मैक्सिमम डिस्टेंस अगर आप ले लो और वहाँ पे रेस्ट पे रख कर इसे छोड़ो तो ये जो ओ ए डिस्टेंस होती है इसे ही हम एम्पलीट्यूड कहते हैं। ठीक है, जितना वो ज़्यादा से ज़्यादा आप खींच करके छोड़ सकते हो, ठीक है, फिक्स कर दो उसे। ठीक है, तो वही आपका फिक्स जो डिस्टेंस होगी सेंटर ऑफ फोर्स से मैक्सिमम जहाँ तक आपका बॉब जा सकता है, आपका बॉल जा सकता है, वो आपका एम्पलीट्यूड कहलाता है।
ठीक है, बहुत ही सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे जो ओ ए है, चाहे वो ओ ए है, चाहे आप उसे ओ ओ डैश इधर लेफ्ट साइड ले जा करके छोड़ दो, वो भी एकदम परफेक्टली इक्वल ही होगा और दोनों के दोनों हमारे एम्पलीट्यूड ही होंगे। ठीक है, मोशन जो भी हो रहा होगा उसका एम्पलीट्यूड कितना होगा, किसी जो टोटल लेंथ होगी ए डैश से ए, उसके हाफ को आप कह सकते हो एम्पलीट्यूड का, सिंपल सी बात कर सकते हो, amplitude is equal to A A dash by two, total distance two A होगी और टू ए का हाफ कर दो, या सिंपली आप समझ जाओ भाई ए ही होता है। क्लियर है? ठीक, पहले भी आपको पता होगा, इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा। नेक्स्ट हेडिंग है आपकी फ्रीक्वेंसी। देखिए अगर हम लोग बात करें कंप्लीट कंप्लीट रोटे, रोटेशन की बात करें या कंप्लीट ऑसिलेशन की बात करें, मतलब एक पूरा सर्कल और उनके कितने नंबर्स हैं। सो कंप्लीट जो ऑसिलेशन होगा इन वन सेकेंड, मतलब जितने भी कंप्लीट ऑसिलेशन करेगा, अभी कंप्लीट ऑसिलेशन मतलब क्या है उसको देखिए इसके चित्र से समझते हैं। जैसे भाई ये आपका मिडिल में ओ हो गया, ठीक है, राइट हैंड साइड आपका ए हो गया, लेफ्ट हैंड साइड आपका ए डैश हो गया। सो इधर ओ टू ए ये स्मॉल ए लेंथ हो गई और ओ टू ए डैश ये भी ए हो गई। अब देखिए आपने स्टार्ट किया, लेट से आपने स्टार्ट किया ए से, ठीक है, अब ए से पहले छोड़ा आपने तो इधर को गया, फिर इधर आया, फिर इधर गया, फिर इधर आया, ठीक है। तो जरा देखते हैं जब वो एक कंप्लीट राउंड बनाता है, अब जरा ध्यान से सोचते हैं, तो ये जो आपकी लाइन पहले गई उसको ऐसे मैंने ऐसे शो किया, फिर दूसरी वाली लाइन गई वो उसे मैंने ऐसे शो किया। तो जब ये थोड़ा अच्छे से बना देता हूँ, अजीब लग रहा है, जो आपके ए से पहले ए डैश गया तो आप ऊपर से देखोगे ना आपको हाफ सर्कल दिखेगा, अगर सही से उसका कर्व ड्रॉ करोगे। ए से ए डैश गया तो ये हाफ सर्कल बना और फिर ए डैश से फिर से ए पे गया तो ये कंप्लीट एक सर्कल बन गया। So this is what a complete oscillation C O, ठीक है। और एक सेकंड में जितनी बार ऐसा सर्कल बनाएगा उन उनकी टोटल नंबर, तो नंबर ऑफ कंप्लीट ऑसिलेशन जो होता है वही हमारी फ्रीक्वेंसी होती है। और इसे एक फॉर्मूले से डिनोट करते हैं। फॉर्मूला इसका एक होता है क्या, एन फ्रीक्वेंसी को शो करने के लिए होता है और इसका फॉर्मूला होता है वन अपॉइंट टी, सभी को पता है, ठीक है। वन अपॉइंट टी फॉर्मूला होता है number of oscillations in one second, मतलब अगर टी की वैल्यू आप वन सेकेंड रख दोगे तो एन की वैल्यू कितनी आएगी, वन, ठीक है। एक सेकेंड में जितने भी हमारे ऑसिलेशंस होंगे, जितने भी हमारे यू नो टोटल रिवॉल्यूशन होगा जिसपे एक सर्कल बन जाए, वो सारे के सारे हमारे क्या कहे जाएंगे, कुल मिलाकर के नंबर उनके फ्रीक्वेंसी कही जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए फॉर्मूला तो कई सारे फॉर्मूले से फॉर्मूले बनते हैं, तो अगर आप टी की वैल्यू पुट कर दो, जो कि आप जानते हो two pi upon under root mu होता है, और ये कहाँ से आता है, जब हम लोग प्रूव कर रहे थे एक्स डबल डॉट यानी acceleration is equal to mu x कर रहे थे, प्रूव कर रहे थे, तो जब ऐसी कोई भी इक्वेशन बन जाती है इस तरह की कोई भी इक्वेशन, यहाँ पे माइनस भी हो सकता है, प्लस भी हो सकता है और माइनस भी आ सकता है, अकॉर्डिंग टू एक्स इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। तो जब ऐसी इक्वेशन बन जाती है तो ये म्यू होता है उसके अपॉन उसको टू, टू पाई अपॉन में करके रूट कर देते हैं तो हमारा टी आ जाता है। तो अब यहाँ पे क्या होगा हमारा भाई, हमारा एन का फॉर्मूला वन बाई टी तो ठीक है, under root mu upon two pi, ये एक फॉर्मूला और हो जाएगा, ठीक है। और कभी आपको म्यू की वैल्यू पता करनी हो तो अगर वो उस तरीके से दिया हो जैसा हमने प्रूव किया था, आपको याद होगा, आपको नहीं पता हो तो आप लास्ट की वीडियो में जाके जरूर देखना, ये मैंने बताया हुआ वहाँ पे के बाई एम की जगह पे हम लोग म्यू लिखते हैं, जिसे इंटेंसिटी ऑफ फोर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आपका यहाँ से समझ में आया, ये फॉर्मूला आया। फॉर्मूला इसलिए याद रखना चाहिए कि सबसे पहली बात तो ये एमसीक्यू में पूछ सकता है, सबसे सिंपल और सबसे अच्छी बात की ये आपका एमसीक्यू में आ सकता है, दोनों के दोनों जितने भी फॉर्मूले मिल रहे हैं सब एमसीक्यू में आ सकते हैं, ठीक है। ये जो आप मैंने लिखा हुआ है equation, differential equation of that S H M, S H M की differential equation x double dot is equal to plus minus mu x हो सकती है, एन की वैल्यू, म्यू की वैल्यू सब के सब इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, याद रखनी है। मैं इसलिए बताता चल रहा हूँ कि आपको लगता होगा कि हाँ ये ईजी है, लेकिन सब के सब इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू के लिए। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं, ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन की बात करते हैं कि ज्योमेट्री में इसको कैसे समझते हैं, चलिए देखते हैं। देखिए अभी मैंने बात की जो SHM होता है, अगर मैं ऊपर से कंप्लीट रोटेशन की बात करूँ एक सर्कल बनता है, है ना। जब ये एक सर्कल बनता है, एक सेकंड में सर्कल अच्छे से बना देता हूँ, ठीक है, सर्कल बन गया। अब ये जब सर्कुलर मोशन है एक तरीके का, SHM जो है अपना simple harmonic motion, अगर सर्कल बना दें हम या फिर एक कंप्लीट रोटेशन की बात बोलते हैं, तो ऐसे केसेस में एक चीज़ समझ में आती है, ज़रा देखते हैं क्या। सबसे पहली बात तो अगर हम इसका डायमीटर शो कर दें, ये डायमीटर हो गया लेट से, ये हमारा कोई एक पॉइंट ले लिया हमने, ओरिजिन ले लिया, ओ से डिनोट कर सकते हो आप, इधर कोई पॉइंट ले लिया एक्स, कैपिटल एक्स, ठीक है। और हमने क्या किया, कहीं पे भी जब वो बात कर रहे हैं हम कि जब हमने वेरिएबल पॉइंट की लेंथ एक्स ले रखी थी, तो यहाँ पे वेरिएबल पॉइंट वहाँ पे पी लिया था, तो यहाँ पे पी ले लो भाई। और इस पी का अगर हम लेंथ देखें इस ओ से, ओरिजिन से, सेंटर कह सकते हो आप, ठीक है, तो ये लेट से इतनी डिस्टेंस जो है वो स्मॉल एक्स है, ठीक है। और इस ओ से इसको मैच भी कर देते हैं, ये लीजिए मैच कर दिया मैंने, ठीक है। अब जब सीधी सी बात, एक काम करिए आप थोड़ी देर के लिए, इसको ऐसे समझिए कि अगर आप लोगों ने पता नहीं खेला होगा कि नहीं खेला होगा, हम लोग क्या करते थे, एक स्ट्रिंग लेते थे और उस पर नीचे एक छोटा सा स्टोन या ईंट बांध देते थे और उसे अपने उंगली पे पकड़कर और नचाते थे। तो क्या बनता है, एक सर्कल बनता है, बल्कि कई सारा मतलब छोटा बड़ा करते करते छोटा सर्कल, सर्कल बड़ा सर्कल, मतलब एक सर्कल बनता है। तो ऐसे में इनर साइड में एक फोर्स लगता है, वो फोर्स लगता है यानी एक्सेलरेशन भी लगता है। तो यहाँ पे हमें एक एक्सेलरेशन भी लगता है P से O की तरफ, ठीक है। जैसे आप जब ये भाई ये स्थिति थी ना कि A डैश लिया था और A लिया था, या मिडिल में O था, जब आप A से ले जाकर इसे छोड़ते हैं तो ये क्या होता है, इधर ही की ओर तो अट्रैक्ट होता है, फिर इधर जाता है, फिर से वापस इधर ही की ओर अट्रैक्ट होता है। तो कुल मिलाकर O की तरफ ये एक आपका फोर्स लगता है। तो वही काम यहाँ भी हो रहा है, है ना, ठीक वैसा ही है। मान लेते हैं ये पॉइंट को हम M ले लेते हैं, ठीक है, ये M पॉइंट है, ठीक है। अब देखिए मान लेते हैं ये जो हमारा एंगल है इतना, उसे थीटा मान लेते हैं, ठीक है। ये अपना क्या है, थीटा, ठीक है। और रेडियस कितना है, small a, small a let कर लिया, ठीक है। अब देखिए एक बड़ा ही सिंपल सा फॉर्मूला था, हम लोग पहले पढ़ चुके हैं कि जो एंगुलर वेलोसिटी होती थी उसे ओमेगा से शो करते थे, ठीक है। तो वो होता क्या था, d theta by d t. तो यहाँ पे डिफरेंशिएशन का रोल अगर हटा दिया जाए तो ये मिलेगा हमें, यानी थीटा की वैल्यू हमें क्या मिलेगी, ओमेगा टी। तो अगर इन ट्राइंगल ओ एम पी, अगर ओ एम पी में बात करें और कॉस थीटा हम अप्लाई करें, cos theta is equal to base upon hypotenuse, यानी आधार और बटे कर्ण, base upon hypotenuse O M upon O P. That means कि ये ओ एम तो हमारा एक्स था, वेरिएबल पॉइंट था, और ओ पी कितना है भाई, ओ पी तो स्मॉल ए है। आप थीटा की प्लेस पर ओमेगा टी रख सकते हो, तो cos omega t is equal to x upon a. You can find the value of x as x is equal to a cos omega t. ये एक्स की तो वैल्यू आ गई, ठीक है। अब एक काम करते हैं, अब उसे एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं। जो हमारी एक्स की वैल्यू आई है ए कॉस ओमेगा टी, जरा एक बार डिफ्रेंशिएट किया, x dot is equal to क्या होगा, कॉस का तो माइनस साइन हो जाएगा और एक बारी ओमेगा बार माइनस आया, ए ओमेगा और साइन ओमेगा टी, ठीक है, इसे इक्वेशन नंबर वन रहने देते हैं। एक बार और डिफ्रेंशिएट करते हैं, डबल डिफ्रेंशिएशन, तो माइनस ए ओमेगा, ओमेगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। तो साइन ओमेगा टी का फिर क्या होगा, एक ओमेगा और बाहर आएगा भाई, और ये sine omega t cos omega t में कन्वर्ट हो जाएगा। So x double dot will be what, x double dot will be minus a omega square, और कॉस ओमेगा टी को आप सिंपली कॉस थीटा भी लिख सकते हो, है ना। और कॉस थीटा भी हमने क्या लिखा है यहाँ पे, मैंने क्या किया है यहाँ पे, वैल्यू पुट कर दी है कॉस थीटा की, और ए से ए कैंसिल हो गया, तो ये मिल गया मुझे। अब देखिए हुआ क्या है, हुआ ये है, ये कुछ जाना पहचाना लग रहा है। अभी जस्ट मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि अगर कोई भी इक्वेशन इस टाइप की है plus minus mu into x type, तो आपका क्या होता है यहाँ पे म्यू की वैल्यू तो आ गई, म्यू की वैल्यू क्या है ओमेगा स्क्वायर, और this is like, uh, this is differential equation of SHM. Differential equation है simple harmonic motion की। मतलब सिंपल सी बात है कि कोई अगर कण या पार्टिकल simple harmonic motion करता है तो उसकी differential_equation ये होती है, यही एक उसका फॉर्मेट होता है। तो इससे एक चीज़ और यहाँ पे प्रूव होता है जो कि आपको एमसीक्यू के रूप में याद रखना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट कि ध्यान से सुनिएगा, ये जो आपने परपेंडिकुलर यहाँ से ड्रॉ किया था, ये जो आपने परपेंडिकुलर पी एम ड्रॉ किया था, जो एम पॉइंट था, है ना, ये जो एम की बात कर रहा हूँ मैं, ये जो एम पॉइंट है वो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है ना, उसका पैर है, परपेंडिकुलर का पैर है, मतलब फुट, अ, परपेंडिकुलर क्यों बोला कि 90 डिग्री है, इसका पैर है, ठीक है। तो, तो जो एम है, अगर P simple harmonic motion कर रहा है तो एम भी simple harmonic motion कर रहा है, क्योंकि एम की डिस्टेंस कितनी है ओ से एक्स, ठीक है। सो यही बताना था, यही एक छोटा सा इंपॉर्टेंट यहाँ पे एमसीक्यू बनता है, दैट what फुट ऑफ, आप लिख लो, मैं लिख देता हूँ, दैट मीन्स कि foot of perpendicular from P on any diameter, मैंने सिर्फ डायमीटर लिखा है, किसी भी डायमीटर पे की बात कर लें आप, तो ऐसे में क्या होता है, वो भी एक simple harmonic motion करता है, परफॉर्म करता है, ठीक है, याद रखिएगा, this is very important for your MCQ point of view. Okay, MCQ के लिए बहुत ही ज़रूरी है ये लाइन, ठीक। अच्छा चलिए अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन पे चलते हैं। इस चैप्टर में ऑलमोस्ट फोर एक्सरसाइजेज हैं, जिसमें फर्स्ट एक्सरसाइज के लिए हम लोगों ने जितने भी पॉइंट्स हैं सारे पढ़ लिए हैं, ज़्यादा है नहीं। चलिए एग्जाम्पल पे चलते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, a particle is performing a simple harmonic motion SHM of period T, मतलब उसका पीरियड टी है, ठीक है, वो तो पता ही है, अबाउट अ सेंटर ओ। भैया ओ पहले बना लो, बना लेते हैं। ये हमारा क्या हो गया भाई, देखिए ये हमारा ए हो गया और ये लेफ्ट वाला ए डैश हो गया, चलेगा। यहाँ पे मिडल में आ गया अपना ओ, ये मिडल में आ गया अपना ओ आ गया। अब इसने क्या बोला, ठीक है, centre O, centre of force O है, and it passes through a point P. कोई एक पॉइंट पी है, ठीक है, पी कोई पॉइंट है, यहाँ पे ले लेते हैं, इधर भी है और एक इधर भी ले लेते हैं पी, चलो इधर पी डैश ले लेते हैं, ठीक है। और ये जो पी है उसकी ओ से डिस्टेंस कितनी है, बी, ठीक है भाई, लो बी हो गई डिस्टेंस, ठीक है। विद वेलोसिटी वी, मतलब यहाँ पर वेलोसिटी कितनी है, वी है पी पॉइंट पे, ठीक है। In the direction O P, O P की डायरेक्शन में, ठीक है, वेलोसिटी मतलब वेलोसिटी जो चल रही है वो इधर को चल रही है, अच्छी बात है। Prove that the time which elapses before it returns to P is इतना। कह रहा है कि अगर हम इसे इधर की ओर ड्रॉप कर रहे हैं, जब ये इधर साइड में गया तभी तो P पर V velocity थी, ठीक है। अब ये पहले तो P पे पहुंचा, फिर आगे गया A पे पहुंचा, फिर वापस आया P पे पहुंचा। तो ये बोल रहा है कि टाइम जब इलैप्स कर रहा है, इलैप्स मतलब दोबारा उसी रास्ते में आना, ठीक है, वापस से P पे आ रहा है भाई, एक बार P क्रॉस किया फिर इससे P पे आया, तो टाइम जब इलैप्स कर रहा है तो उससे पहले ये जो डिस्टेंस इसने कवर किया before it returns to P, मतलब उससे पहले P से रिटर्न करने से पहले जो टाइम जितनी दूरी के लिए इलैप्स कर रहा है वो हमें फाइंड आउट करना है, मतलब ये वाले की बात कर रहा है, ठीक है, ठीक। मतलब सिंपल सी बात, हमें टाइम प्रूव करना है, कहाँ से कहाँ तक का टाइम लाना है, from P to A, P से A तक पहुँचने में कितना टाइम लग रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं। तो आपको याद होगा जब हम लोग ओ से राइट हैंड साइड की ओर बढ़ते हैं तो हमारा x इंक्रीज करता है, और जब x इंक्रीज करता है तो फॉर्मूला क्या होता है इंक्रीज करने का, इंक्रीज करने का फॉर्मूला यही होता है, साइन वाला फॉर्मूला, तो पॉजिटिव आएगा और पॉजिटिव में one upon under root A square minus X square बनता है, तो वो साइन में कन्वर्ट हो जाता था। तो x equal to sine A sine under root mu और टी, याद आ रहा होगा आपको। तो यहाँ से टी अगर निकालने की कोशिश करें तो एक्स बाई ए हो गया is equal to sine under root mu t, where mu is the intensity of force. So we can calculate here that under root mu t is equal to sine inverse x by a. Okay, उसके बाद क्या करेंगे भाई, ठीक है, t निकाल लो, t is equal to One upon root mu, isn't it, sine inverse and x upon A, ठीक है। अच्छा ये बताइए टोटल टाइमिंग क्या होता है? उसने टी में हमें आंसर देना है, हमें आंसर टी में करना है, और जो ओ से पी तक का टोटल टाइम केवल स्मॉल टी होता है, और जब ये पूरा कंप्लीट रोटेशन करता है, एक पूरा सर्कल बनाता है, तो उसे कैपिटल टी बोलते हैं। तो स्मॉल टी जो जो कैपिटल टी होता है वो स्मॉल टी का फोर टाइम्स होता है, तो स्मॉल टी कैपिटल टी का बाई फोर टाइम्स हो गया, ठीक है, है ना। तो यानी ओ से ए तक का हमने अगर टाइम, ओ से टोटल ए तक का टाइम बोले तो वो टी बाई फोर होगा। इसे थोड़ा ऐसे लिखते हैं कि आपका ये टी तो ठीक है, इक्वेशन नंबर वन मान लेते हैं इसे। अब अगर हम कहें time from O to A, O से ए तक का टाइम क्या होगा, टोटल टी बाई फोर हो जाएगा भाई, भाई एक ही पार्ट तो ले रहे हो आप। और टी बाई फोर, टी की वैल्यू क्या होती है, two pi upon under root mu, two pi upon under root mu और अपॉन में फोर भी है। आप जब इसे डिवाइड करोगे तो पाई अपॉन टू और रूट म्यू आ जाएगा, ठीक है। तो यानी अगर हम ओ से पी तक की टाइमिंग की बात करें तो वो ये वाली इक्वेशन नंबर वन हो गई, है ना ये, और ओ से टोटल ए तक की टाइमिंग की बात करें तो ये हो गई। अच्छा उन्होंने फिर से क्या बोला, आपको फिर से दिखाते हैं एक बारी। बोला है कि, बोल रहा है कि prove that the time which elapses before it returns to P, मतलब कहने का ये है कि वापस से पी पे इलेप्स करे अगर, मतलब पी से आगे बढ़ा और ए पे पहुंचा, फिर ए से वापस पी पे आ गया, तो ये कुल मिला के ये जो दो बारी टोटल यहाँ का जो कंप्लीट बाई टी बनाना है ना, जाना तो ओ से ए एक ही बार की बात है, लेकिन हमें ये पूरा रोटेशन चाहिए, मतलब जाना और आना, इलेप्स तभी करेगा दोबारा आ जाए, ठीक है। तो ये हमें फाइंड आउट करना, मतलब पी से ए और ए से पी। तो ये बताइए आपने ओ से ए तक का टाइमिंग निकाल लिया, वो ये वाला है, कहाँ गया ये वाला, नीचे वाला कैपिटल टी वाला, और आपने ओ से पी तक का टाइमिंग निकाल लिया, तो सिर्फ पी से ए तक का चाहिए और उसका डबल चाहिए। तो देखिए लिखेंगे सिंपल सी बात, time from P to A and A to P, total चाहिए तो यार देखिए पी से ए में जितना टाइम लगेगा उतना ए से पी में, तो डबल कर दीजिए। अच्छा डबल तो ठीक है, समझ में आ रहा है, लेकिन उसके बाद क्या करेंगे, ओ से ए तक के टाइमिंग में ओ से पी तक की टाइमिंग हम माइनस करते हैं, यानी टाइमिंग अगर बात करें, टाइमिंग जो टाइम है, टाइमिंग ओ से ए, ये सफिक्स में लिखा है ओ ए माइनस टाइमिंग ओ से पी, माइनस कर दें और हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए देखते हैं, प्रूफ में लाना ना, चलिए दिखाते हैं। सो होगा क्या, इक्वल्स टू टू टाइम्स, और जो आपने टोटल टाइमिंग निकाला था वो क्या था, pi upon two root mu, ठीक है, आप लोग को नहीं याद होगा, एक बार देख लीजिएगा। और जो हमारा O से P तक की टाइमिंग थी one upon root mu sine inverse x upon a. कुछ कॉमन हो रहा है? हाँ भाई कॉमन तो आ रहा है, टू और अपॉन रूट म्यू कॉमन आ रहा है। सो बच कितना आ रहा है, pi by two minus sine inverse in inside में एक्स अपॉन ए। अब class twelfth second chapter I T F को याद करिए, ठीक है। फॉर्मूला हुआ करता था sine inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two, होता था ना, याद होगा आपको। अगर इसमें किसी एक पार्ट को राइट हैंड साइड में भेज दें, लेट से साइन इनवर्स को अगर हम राइट हैंड साइड में भेज दें तो pi by two minus sine inverse x हो जाएगा। तो उस pi by two minus sine inverse x की जगह पे हम कॉस इनवर्स एक्स लिख सकते होंगे, बिल्कुल। तो वही चीज़ यहाँ भी कर देते हैं ना भाई, कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, two upon under root mu और इंटू में cos inverse x by a. तो ये आपका टाइम हुआ इतना। अच्छा, बट जो प्रूफ है वो तो टेन इनवर्स में चाहिए भाई, ठीक है। तो चलिए कॉस इनवर्स को हम टेन में बदलने का तरीका बड़ा ही सिंपल होता है, आपको बताते हैं। देखिए देखिए अगर आपको फॉर्मूला नहीं भी याद है तो भी ठीक है। कैसे देखिए, अगर कॉस के अंदर एंगल यहाँ पे है, कॉस के इनसाइड क्या है, एक्स अपॉन, यानी बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो ये आपका बेस हो गया एक्स, हाइपोटेनस हो गया ए। आप पाइथागोरस लगाओगे तो ये कितना आएगा, a square minus x square. अब यहाँ से सिंपली टेन देख करके आप वैसे ही बता दीजिए, तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा भाई, two upon under root mu tan inverse, directly tan inverse क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है। सो हो क्या जाएगा, under root a square minus x square whole upon x. ये क्लियर है इतनी बात? अच्छा, अभी भी प्रूफ एक बार ध्यान से देखिए। प्रूफ में इधर लेफ्ट हैंड साइड ये जो है आपका टेन इनवर्स से बाहर टी है, टी अपॉन पाई है, और इनसाइड इनसाइड में आपका v है, t है और v के रूप में है, ठीक है। तो ये चीज़ें ठीक समझ में आ रही हैं। अभी इनको करते हैं थोड़ा सा और सॉल्व, ठीक है, दिखाता हूँ आपको, ठीक है। देखिए तो इसी में थोड़ा सा छेड़छाड़ करनी है, इसी में प्रूव करना है। चलिए नेक्स्ट पेज पे बताता हूँ। देखिए सबसे स्टार्टिंग की वीडियो में मैंने एक चीज़ बताया था, अगर आपको v यानी वेलोसिटी का फॉर्मूला पता हो या पता करना हो तो v is equal to under root mu और under root a square minus x square होता था, ठीक है।
ये लर्न रखना है आपको, ठीक है, एमसीक्यू में पूछ सकता है। सो, अब यहाँ से अगर under root A square minus x square की वैल्यू निकालोगे तो v upon under root mu हो जाएगा, तो वो काम हम यहाँ पे कर देते हैं, पुट कर देते हैं। चलिए पुट करिए, और इसे टी में बदलना है तो आपको पता है टी की वैल्यू क्या होती है भाई, two pi upon under root mu. तो अगर यहाँ से two upon under root mu की वैल्यू निकालो तो t upon pi is equal to two upon under root mu हो जाएगा। तो इन सब चीज़ों को यहाँ पुट कर दो आप। सो होगा क्या भाई ओवरऑल मैं दिखाता हूँ आपको। ये two upon under root mu क्या हो जाएगा, टी अपॉन पाई, ठीक है, tan inverse under root A square minus x square के प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं, v upon under root mu, और एक एक्स तो है ही। और अभी थोड़ी देर पहले बात की गई कि जब two upon under root mu की जगह पे टी अपॉन पाई रख सकते हैं, इसकी बात कर रहा हूँ, तो वन अपॉन अंडर रूट की जगह पे क्या रख सकता हूँ, टी अपॉन टू पाई। क्यों भाई, रख दीजिए वो चीज़ यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा, t upon pi tan inverse, और ये वी तो ठीक है, तो t upon two pi, two pi आ जाएगा नीचे, ठीक है, और x ठीक है। प्रूफ देखिए हो गया शायद, दिखाते हैं आपको। प्रूफ आपका अभी नीचे में b है ना कि x। तो जरा भाई ध्यान से देखिए, हमने p को अभी वेरिएबल माना था, ठीक है, ये जो हमारी डिस्टेंस निकल रही थी x, वो p की तो थी, और इन्होंने p को भी फिक्स कर दिया भाई, b रखना है एट लास्ट। तो अब हम x की जगह पे थ्री बी रख देंगे, रख देते हैं, चलिए दिखाते हैं। सो, लिखेंगे यहाँ पे simply that at at P x is equal to b, that means time कितना निकल के आएगा, फिर टाइम निकल के आएगा t upon pi tan inverse t upon two pi and b. I think it is clear right now. चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन आपके सामने है। If in a simple harmonic motion u v w be the velocities at distances a b c from a fixed point on the straight line. देखिए बिना कुछ सोचे पहले फिगर समझ लेते हैं क्या है। देखिए लेट से ये ओ पॉइंट है हमारा, यहाँ पर ओ है, ये आपका ए है। ये थोड़ा थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है, इसमें जो क्लास ट्वेल्थ में हम लोग का एक चैप्टर था डिटर्मिनेंट, उसका थोड़ा सा यूज़ है, इसलिए क्योंकि यहाँ पर डिटर्मिनेंट दिया है इसलिए यूज़ करना पड़ेगा एलिमिनेशन के लिए। बताते हैं अभी क्या होगा। तो कह रहे हैं कि ये ओ तो फिक्स है, ठीक है, और ओ से हम ले लेते हैं थोड़ी देर के लिए ये ए तक की टोटल डिस्टेंस हम ले लेते हैं, आ, क्योंकि ऐसे तो ए ले रखते थे, अब कुछ और ले लेते हैं। तो कुछ ले लीजिए, लाइक चलिए मैं ले लेता हूँ स्मॉल एस, ठीक है, आप कुछ भी ले सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, ये फिक्स होती है। अच्छा भाई, अब कह रहा है कि if in a simple harmonic motion U V W be the velocities at distances A B C from a fixed point on the straight line which is not the centre of force. मतलब ये जो ए बी सी डिस्टेंस है वो सेंटर ऑफ फोर्स से नहीं है, कहीं और से है। तो ठीक है भाई, हम एक पॉइंट अलग से कुछ ले लेते हैं, मान लेते हैं ये पॉइंट हमारा एफ है, ठीक है। अब यहाँ एफ से तीन पॉइंट ले लिया मैंने, ए बी और सी, ठीक। अच्छा, इनकी डिस्टेंसेस क्या हैं और इनकी वेलोसिटीज़ क्या हैं आपको बता दें। देखिए, अब ये ओ से डिस्टेंस नहीं बोल रहा था, ये बोल रहा था कि हमारा वो सेंटर ऑफ फोर्स नहीं होना चाहिए। एफ से, एफ से ये जो पहला पॉइंट है, मान लेते हैं इसका नेम कुछ दे देते हैं, लेट से ये है बी, ये है सी और ये है डी, ठीक है। सो जो बी तक की डिस्टेंस है वो ए है और बी पर वेलोसिटी कितनी है कुछ और मान लेते, मान के लेते, दिया हुआ है यू वी डब्ल्यू. तो यहाँ पे वेलोसिटी हमारी, थोड़ा सा कलर चेंज करता हूँ, लाइक यहाँ पर वेलोसिटी you है, यहाँ पर वेलोसिटी v है और यहाँ पर वेलोसिटी w है। लेकिन F से C तक की डिस्टेंस कितनी है, स्मॉल b, F से D तक की डिस्टेंस कितनी है, स्मॉल c। ये वो कहना चाहता था। उसने क्या बोला था, not the centre of force. जो ए बी सी डिस्टेंस है वो किसी एक दूसरे फिक्स पॉइंट से हमारी तीन पोजीशन की डिस्टेंस है। तो हमने एक फिक्स पॉइंट एफ मान लिया, इस एफ की डिस्टेंस हम कुछ ले लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस हम कुछ ले लेते हैं। चलो अभी कहीं डी नहीं आया तो स्मॉल डी ले लेते हैं, स्मॉल डी। प्रूफ में कहीं डी नहीं आया तो डी हमको एलिमिनेट करना है। प्रूफ में कहीं एस नहीं आया तो एस को भी हमें डिलीट करना, ए, मतलब एलिमिनेट करना है। तो जो चीज़ें नहीं हैं उन्हें हटाना है, ठीक है, और मानना तो पड़ेगा ही भाई। अच्छा ठीक है, चलिए अब देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है तो टाइम वेस्ट ना करके जल्दी से फटाक से समझते हैं, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। चलिए देखते हैं। देखिए इक्वेशन ऑफ SHM क्या होती है भाई, x double dot is equal to, या फिर वेलोसिटी वाली कहें तो v square is equal to mu, और इनसाइड में a square minus x square होता था, वहाँ पे ए कैप पूरी डिस्टेंस होती थी, यहाँ पे हमने एस मान रखी तो s square minus x square जो हमारा वेरिएबल पॉइंट हुआ करता था। अब यहाँ पे देखिए अलग अलग डिस्टेंसेस हैं, यहाँ पे वी यू, वैसे तो यहाँ वी नहीं लिखना चाहिए मुझे, ठीक है, यहाँ पे कुछ और लिख देता हूँ, रुको, क्यों नहीं लिखना चाहिए क्योंकि वो ऑलरेडी यूज्ड है, तो चलो उसको भाई कैपिटल वी कर देता हूँ, ठीक है, कैपिटल वी स्क्वायर, ठीक। सो देखिए अगर हम धीरे धीरे तीनों पॉइंट्स की बात करें, बी की बात करें, एट बी, बी की बात करें तो उसके लिए बी पर, अ, हमारी जो वेलोसिटी है वो क्या है, यू, तो यू स्क्वायर हो जाएगा, u square is equal to mu, तो भाई म्यू ही रहेगा। टोटल डिस्टेंस कितनी है, एस स्क्वायर, तो वो एस स्क्वायर रहेगी, माइनस एक्स स्क्वायर, मतलब बी की डिस्टेंस ओ से कितनी है, डी प्लस ए, So D plus A whole square. ऐसे एट सी की बात करें, वहाँ पे क्या होगा, वी स्क्वायर हो जाएगा। सेम ऐसे V square is equal to equal to mu times S square minus, अब इसकी डिस्टेंस कितनी है भाई, डी तो लेना ही है, D plus B whole square. और एट डी, डी पे बात करें तो U V W square is equal to mu और S square, S square minus D plus C whole square. ठीक है, इतना पूरा हो गया। अब देखिए ये तीनों जो इक्वेशंस हैं इनको मान लेते हैं, इक्वेशन नंबर वन टू थ्री कर लेते हैं। This is equation number one and this is equation number two, this is equation number three. चलिए थोड़ा सा इक्वेशन नंबर वन को सॉल्व करते हैं, थोड़ा सा दिखाते हैं किस रूप में रखना है। देखिए थोड़ा सा इसे सॉल्व करते हैं, म्यू से इधर डिवाइड कर दे रहे हैं, ठीक है, और इसका होल स्क्वायर ओपन कर दे रहे हैं, S square minus D square minus A square और माइनस टू ए और डी। ठीक है, चलिए यू स्क्वायर अपॉन म्यू और प्लस ए स्क्वायर को इसके साथ कर दे रहे हैं, प्लस टू ए डी, क्योंकि ए और डी ठीक है, डी को हमें यहाँ से एलिमिनेट करना है और एस स्क्वायर और डी स्क्वायर को भी लेफ्ट में लाते हैं तो वो D square minus S square हो जाता है इज इक्वल टू ज़ीरो। अच्छा एक बात समझते हैं, अब इसमें जो काम वाली चीज़ें हैं, मतलब u भी हमारा गिवन उसे यूज़ करना पड़ेगा, म्यू भी यूज़ करना पड़ेगा, a तो गिवन ही वो भी यूज़ करना है, d हटाना है क्योंकि d अपने मन से माना है, और s हटाना है। तो एलिमिनेट करने के लिए तीन ही चीज़ें हैं यहाँ पे, और वो क्या क्या है, ये d हटाना है, ये d स्क्वायर और ये एस स्क्वायर, मतलब इसको एक साथ भी कह सकते हो, टोटल ये दो चीज़ें हटानी है। ठीक है, अच्छा इक्वेशन नंबर वन तो इस तरीके से फॉर्म हो गई, इसको नया इक्वेशन मान लो, ये फोर हो गई। सिमिलरली बाकी के दोनों को भी मैं डायरेक्टली लिखता हूँ, आप समझ जाइएगा। ठीक है, देखिए अगर हम सेकंड इक्वेशन की बात करें तो u की जगह वहाँ पे v स्क्वायर है, v स्क्वायर अपॉन म्यू। ठीक है, मैंने देखिए तीनों के तीनों लिख दिए। ठीक है, अब एक काम करते हैं, d और d square minus S square को एलिमिनेट करते हैं। तो किसी भी तीन इक्वेशन में से दो अननोन या तीन अननोन को हटाना होता है तो एक हमारा डिटर्मिनेंट में मेथड होता है। तो जब देखिए अगर कोफिशिएंट, सॉरी आप जो चीज़ें हटाना चाहते हो उसके अलावा उसके कोफिशिएंट हमारे डिटर्मिनेंट में रो या कॉलम में लिख लिए जाते हैं। तो यानी पहली रो जो होगी हमारी वो ये होगी, टू ए होगी, ठीक है, और क्या होगी, D square minus S square होगी। ठीक है, और दूसरी रो ये होगी और यहाँ पे टू बी होगी और D square minus S square होगी। तीसरी रो ये होगी, टू सी होगी और D square minus S square होगी, ठीक है। तो चलिए लिख लेते हैं, ठीक है। अब जैसे आप एलिमिनेट करोगे तो बचेगा क्या, सिंपली देखिए लिखता हूँ मैं, U square upon mu plus A square, ठीक है, U square upon mu plus B square, और तीसरी जो हमारी रो होगी वो यू, यू नहीं है सॉरी, यहाँ पे वी होगा बाबू, वी स्क्वायर, और यहाँ पे W square upon mu plus C square. यहाँ पे कितना था टू ए, यहाँ पे टू बी और यहाँ पे टू सी। और जब D square minus S square को आप हटाओगे तो उसकी जगह पे केवल कोफिशिएंट उसका वन ही है और इक्वल टू जीरो कर देना चाहिए, तभी आप एलिमिनेट कर पाते हो, ठीक है। अब देखिए सेकंड जो अपनी कॉलम है उसमें तीनों में टू कॉमन है, टू कॉमन लेकर के कैंसिल कर दीजिए, हट जाएगा वो, ठीक है। तो सब जगह से टू हट गया। अब डिटर्मिनेंट का एक रूल होता है, एक प्रॉपर्टी होती है कि किसी रो या किसी कॉलम में दो चीज़ें एडिशन में हो तो आप उसे दो अलग अलग डिटर्मिनेंट बना करके लिख सकते हो। मतलब क्या है दिखाता हूँ, देखिए ये बात क्लियर हुई, दिखा देता हूँ एक बार आपको कि भाई जो इससे हमारा एक बन रहा होगा, ये ले लीजिए, ये ले लीजिए, मतलब टू तो हट गया होगा, इससे एक डिटर्मिनेंट बनेगा, और फिर ये ले लीजिए और ये ले लीजिए और ये ले लीजिए, इससे दूसरा डिटर्मिनेंट बन जाएगा, और बीच का जो साइन है वो जो भी यहाँ पे लगा हो प्लस प्लस प्लस, वो प्लस लग जाएगा, ठीक है। ये बात क्लियर है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इस वाले में वन अपॉन म्यू कॉमन आ रहा है, ले लीजिए कॉमन, ठीक है, वन अपॉन म्यू कॉमन ले लीजिए और बाकी चीज़ें ऐसे छोड़ दीजिए, ठीक है। सो होगा क्या, देखिए दिखाता हूँ, वन अपॉन म्यू आया बाहर कॉमन, ठीक है। सो बच क्या रहा है, यू स्क्वायर वी स्क्वायर और W square A B C one one one. Determinant solve करना आता है बिल्कुल। अब देखिए ये डिटर्मिनेंट बड़ा ही फेमस डिटर्मिनेंट हुआ करता था, इसकी जो वैल्यू होती थी ए की प्लेस पर बी रख दो या बी के बी के प्लेस पर सी रख दो, मतलब ये अगर कन्वर्जन करते हो तो इसका इसके आंसर में कोई भी चेंजमेंट नहीं आता, तीनों केसेस में सेम आता है। तो सिमेट्री है अबाउट ए बी और सी। सिमेट्री वाला मैंने आपको मैथमेटिकल जो मेथड्स था उसमें भी बताया था। तो इसके फैक्टर निकल के आते हैं A minus B, B minus C और सी माइनस ए, तो ये इसका आंसर आ जाता है। देखिए अगर इसका प्रूफ आपको ये चीज़ नहीं समझ में आ रहा है तो आप बताइए, कमेंट करिएगा, तो इसको स्पेशली अलग वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में स्टार्टिंग में बता देंगे किस तरीके से प्रूफ किया जाता है। वैसे आता होगा आपको क्लास ट्वेल्थ का ही चैप्टर का ही, ठीक है। तो अभी वैल्यूज पुट कर दीजिए, वन अपॉन म्यू की वैल्यू कुछ होती है वो भी दिखा देता हूँ आपको।
So this will be equal to zero. आपको पता है टी की वैल्यू क्या होती है, टी की वैल्यू होती है two pi upon under root mu. So यहाँ से म्यू की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, वन अपॉन म्यू की वैल्यू कितनी आएगी, T square upon four pi square. तो आप इसे यहाँ पे पुट कर सकते हो। <clears throat> तो कितना आएगा भाई, आएगा अपना T square upon four pi square, ठीक है। सो आया T square upon four pi square. अच्छा आपको प्रूफ दिखाता हूँ एक सेकंड के लिए। प्रूफ में ये जो यू स्क्वायर वी स्क्वायर और डब्ल्यू स्क्वायर है वो इस तरीके से है। तो आपको पता है रो को कॉलम में चेंज करने पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है डिटर्मिनेंट में, तो यहाँ पे भी कर देते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भी चेंज कर देते हैं भाई, हो जाएगा किस तरीके से, U square V square W square A B C और वन वन और वन इज इक्वल टू, एक काम करते हैं, एक चीज़ और, यहाँ पे जब आप सॉल्व कर रहे होगे तो ये यहाँ पर प्लस नहीं आएगा आपका, ये आएगा आपका माइनस, ठीक है। सॉल्व करके आप एक बार देख लेना, चेक कर लेना, ठीक है। और जब आप इसे राइट हैंड साइड भेजोगे इस वाले पार्ट को, तो राइट हैंड साइड चला जाएगा। कर देते हैं इसको भी राइट हैंड साइड, ठीक है। तो राइट हैंड साइड करने के बाद A minus B, B minus C और सी माइनस ए। अब सॉल्व करिए इसको ज़रा, तो भाई डिटर्मिनेंट एक साइड कर लीजिए और बाकी सारी वैल्यूज प्रूफ के अकॉर्डिंग कर सकते हैं आप। V square B one, W square C one, अब ये four pi square right hand side गया, अपॉन में T square, A minus B, B minus C और C minus A. So this was the proof which was asked in the question. ये प्रूफ है, हैंस प्रूफ्ड। चलते, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। बने रहिए आपके अपने चैनल MathVath पर। Thank you.